दोस्तों, शिक्षकों के लिए खुशखबरी देखिए क्या है अपडेट, आइए देखते हैं कि बिहार में इसी साल 1.80 लाख स्कूली शिक्षकों की होगी बहाली। ये बड़ा अपडेट है, आइए पूरा अपडेट इसमें देखते हैं। देखिए आपका है कि राज्य में प्रारंभिक से लेकर उच्च माध्यमिक स्कूलों में लगभग दो लाख से अधिक शिक्षकों की बहाली होगी। सातवें चरण के तहत कक्षा वन से लेकर ट्वेल्व तक के शिक्षकों की बहाली के लिए शिक्षा विभाग ने तैयारी तेज कर दी है। प्रारंभिक स्कूलों में लगभग अस्सी हज़ार शिक्षकों की बहाली के लिए वैकेंसी अगस्त में आएगी और उच्च व उच्चतर माध्यमिक स्कूलों में कक्षा नौ से बारह तक लगभग एक लाख शिक्षकों की वैकेंसी अक्टूबर तक आएगी। शिक्षक बहाली प्रक्रिया में भी बदलाव होगी। अभ्यर्थी से ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। एक अभ्यर्थियों को अलग अलग नियोजन इकाइयों में आवेदन नहीं देना होगा, बल्कि एक आवेदन ऑनलाइन देना होगा। पिछले दिनों शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी और शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव दीपक कुमार सिंह ने सभी डीईओ और डीपीओ से शिक्षकों के रिक्त पदों की सूचना विभाग को जल्द देने के लिए कहा था। छठे चरण में रिक्त रह गए अड़तालीस हज़ार सीटों के साथ ही लगभग तीस हज़ार से अधिक और रिक्त हुई पद यानी अस्सी हज़ार रिक्त पद हो सकते हैं। जिला से रिक्ति की गणना तीस जून तक बताने के लिए कहा गया है और जिला स्तर पर डीएम से रिक्त पदों के अनुरूप रोस्टर क्लियरेंस पंद्रह जुलाई तक होगा। नियोजन इकाई वार कोटिवार रिक्त पदों के को विभाग द्वारा तैयार किए जाने वाले पोर्टल पर 25 जुलाई तक अपलोड कराना है। पंचायत व नगर निकाय के तहत प्रारंभिक और माध्यमिक विद्यालयों में मूल और स्नातक कोटि के शिक्षकों के उपलब्ध रिक्त पदों की जानकारी मांगी गई है और 31 मार्च 2022 की स्थिति के अनुसार रिक्त बताना है। हाई स्कूल में लगभग एक लाख अस्सी एक लाख शिक्षकों की बहाली होगी। आगे देखिए यहाँ पर है कि बहाली से मुखिया को मुखिया से लेकर मेयर अलग रहेगा, ठीक है। यानी इसमें है कि शिक्षक बहाली की चयन प्रक्रिया में स्थानीय जनप्रतिनिधियों भूमि नहीं रहेगी, भूमिका नहीं रहेगी और शिक्षा विभाग बहाली प्रक्रिया में बदलाव की तैयारी को अंतिम रूप दे रहा है और नियुक्त पंचायती राज और नगर निकाय ही होंगे, लेकिन मुखिया, प्रमुख नगर, नगर परिषद अध्यक्ष या महापौर जैसे लोग भर्ती प्रक्रिया से अलग हो जाएंगे और अभ्यर्थी को अलग नियोजन इकाई में बदले ऑनलाइन एक जगह से एक ही जगह से आवेदन देना होगा। फिर है यहाँ पर कि इसलिए चयन प्रक्रिया में बदलाव की तैयारी, इसलिए चयन प्रक्रिया में किस लिए बदलाव की तैयारी है, तो शिक्षा विभाग तैयार कर रहा है कि शिक्षकों के चयन में किसी प्रकार का विवाद और शिकायत नहीं रहे। वर्तमान प्रक्रिया में अलग अलग नियोजन इकाइयों में आवेदन देने से अभ्यर्थी रहते हुए भी पद रिक्त रह गए। हाल में नब्बे हज़ार सात सौ बासठ प्रारंभिक शिक्षकों के पद में अड़तालीस हज़ार से अधिक पद रिक्त रह गए हैं। अभी अलग अलग नियोजन इकाई के माध्यम से मेधा सूची और चयन की प्रक्रिया पूरी की जाती है। इस माध्यम से कई बार योग्य अभ्यर्थी भी चयन से वंचित रह गए हैं। आगे देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, आगे है कक्षा एक से आठ तक अस्सी हज़ार, कक्षा नौ से बारह तक एक लाख पद। क्या है कि 31 दिसंबर तक रिटायर होने वाले शिक्षकों की सूची मांगी गई है। हालांकि विभाग ने सभी डीईओ डीपीओ से 31 दिसंबर 2022 तक रिटायर होने वाले शिक्षकों की सूची अंत तक मांगी है। आपका अवकाश दिया लिखा हुआ है कि अवकाश प्राप्त होने वाले शिक्षकों की सूची आने के बाद शिक्षकों की रिक्त और बढ़ सकती है, रिक्ति बढ़ सकती है। और अभी छठे चरण के तहत बत्तीस हज़ार सात सौ चौदह शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया चल रही है, जो जुलाई में पूरी हो जाएगी और छठे चरण में जो पद रिक्त रह गए उसे सातवें चरण में शामिल कर दिया जाएगा। आगे है अभ्यर्थियों से सेंट्रलाइज तरीके से ऑनलाइन किए जाएंगे, ऑनलाइन लिए जाएंगे आवेदन। यानी सातवें चरण में शिक्षक बहाली के लिए अभ्यर्थी से केंद्रीयकृत सेंट्रलाइज तरीके से ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे और किस नियोजन इकाई में शिक्षक बनाना चाहते हैं, बनना चाहते हैं, इसके ऑप्शन मांगा जाएगा। और उच्च और उच्चतर माध्यमिक स्कूलों में दिया हुआ है सैंतीस हज़ार चार सौ सैंतालीस शिक्षकों की बहाली के लिए 2019 STET online परीक्षा ली गई थी और 2021 में जारी रिजल्ट में अस्सी हज़ार चार सौ दो अभ्यर्थी क्वालिफाइड हुए। STET 2011 में उत्तीर्ण सोलह हज़ार एक सौ छियानवे वैसे अभ्यर्थी जो छठे चरण में शिक्षक नहीं बन सके, ये सभी सातवें चरण में आवेदन के लिए योग्य होंगे। तो ये पूरा अपडेट है। बिहार में इसी साल 1.8 लाख स्कूली शिक्षकों की होगी बहाली। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर दिया हुआ है अगस्त से लेकर अक्टूबर तक आएगी वैकेंसी। तो ये आपका पूरा अपडेट है। तो दोस्तों सातवें चरण से जुड़ा अपडेट हमारे चैनल पर पाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।